सावनमास के तरतिय सुमवार को भगवान श्री महाकाल की सवारी श्री शिवतांडप स्वरूप में निकाली बाब महाकाल ने अपने भक्तों को श्री चंदर मौलिश्वर की रूप में पाल की में हाती पर श्री मन महेश की रूप में वा गरुण रस पर श्री शिव तांडप रूप में दर्शन दिये इस यात्रा में मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान पतनी साधना सिंग के साथ शामिल हुए और भगवाण श्री महाकाल का दर्शन पूजन कर प्रदेश की खुशाली के लिए अशिर्वाद लिया सावन के तीसरे सुमवार को श्री महाकालेश्वर भगवान की सवारी निकलने के पूर्व श्री महाकालेश्वर मंदर के सभा मंडप में भगवान श्री चंद्र मौलेश्वर का विधिवत पूचन अर्चवन किया गया उसके पश्वरात भगवान श्री चंद्र मौलेश्वर पालकी में वराजित होकर नगर भ्रमर पर निकले मंदिर के मुख्य द्वार पर सश्रस्त्र पुलिस बलके जवानों द्वारा पालकी में वराजित भगवान, श्री चंदर मौलेश्वर को गाइड ओफ ओनर दिया क्या, सवारी परंपरागत मार्ग महाकाल चौराहा, गुदरी चौराहा, बक्षी बाजार और कहार वाडी से ह पुती हुई रामघाट पहुची, जहां शिप्रा नदी के ज्वल से सियम शिवरास सिंग चोहान ने भगवान का चलावी शेख और पूजन अर्चन किया इस मौके पर सियम शिवरास सिंग चोहान बाबा महाकाल से प्रदेश वाश्यों की खुशहाली की काम ना करते नजर आए उनकी किरपा पूरे देश परबर से, सब सुखी हो, सब निरोग हो, सब का मंगल हो, सब का कल्याड हो, यही उनके चरणों में प्रार्द ना है आज बगवान महादेव अपने परिवार के साथ में शिव तांडव सुरुक के अंदर भक्तों को दर्सन दे रहे हैं पूरी आनबा इंसान के साथ में बाबा महाकाल नगरब्रमन के लिए निकले हैं बगवान की प्राचिन संद्क्री परंपराएं बगवान महाकाल चंद्र मुलेस और मन महेस के साथ में आज तांडव सुरूप के अंदर भक्तों को दर्सन दे रहे हैं पंदिर की व्योस्ता और कंजाथ बगवान को गाड आप आनर दिया जाता है आपको बता दे बाबा महाकाल की शाही सवारी रामानुज कोट मोड की धर्मिशाला कार्तिक चौक खाती का मंदर सत्य नारायन मंदर धावा रोड टंकी चौरहा चत्री चौक गोपाल मंदर पटनी बाजार और गुद्री बाजार से होती हुई पुनाश्री महकालिश्वन मंदर पहुची व्यूर रिपोट अम्पी नियूज उजेन